हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल aviationjagat में। तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं EICAS और ECAM system के बारे में कि EICAS and ECAM system होता क्या है, आखिर किस प्रकार से एक एयरक्राफ्ट के लिए यूजफुल है। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना एंड सपोर्ट कर लेना। तो EICAS system जो है ये बोइंग के लिए यूज किया जाता है और वहीं पर जो ECAM system है ये सिस्टम जो है एयरबस के लिए यूज किया जाता है। काम तो दोनों का मैक्सिमम देखा जाए तो सेम ही है, दोनों का काम कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों में। EICAS system है जो बोइंग में होता है, इसमें दो डिस्प्ले होते हैं जो कि मिडिल में होता है कॉकपिट के। वहीं पर जो अपर डिस्प्ले होता है उसका कुछ अलग फंक्शन है, लोअर का कुछ अलग फंक्शन है। तो अपर में क्या होता है, अपर डिस्प्ले में जो है दोस्तों इंजन परफॉर्मेंस, प्रेशर रेशियो क्या होता है, एन वन रोटर क्या है, इसकी स्पीड कितनी है, E G T exhaust gas temperature क्या है, कितना है अभी, टोटल एयर टेम्परेचर कितना है, थ्रस्ट मोड क्या है, ये सभी चीज़ें। इनके साथ साथ हमारे लैंडिंग गियर का पोजीशन क्या है, इसके साथ स्लाइड का क्या कंडीशन है, जो भी सब चीज़ें हैं ये सब प्राइमरी होते हैं एयर, एयरक्राफ्ट के लिए जो ये मॉनिटर किए जाते हैं, इसको जो है EICAS अपर EICAS में शो किया जाता है। EICAS system भी जो है ये इफिस का ही पार्ट होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जहाँ पर ईजीटी के लिए, प्रेशर रेशियो के लिए और टेम्परेचर के लिए, सब के लिए देखो अलग-अलग पहले के टाइम में एनालॉग इंस्ट्रूमेंट हुआ करता था और अभी जो EICAS system और इफिस के आने के बाद से कितना ज़्यादा ईजी हो गया। वहीं पर अगर देखा जाए सिचुएशनल अवेयरनेस के लिए, लाइक कोई भी सिस्टम में अगर फेलियर है तो भी उसके लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है EICAS system. हम अगर लोअर EICAS system की बात करेंगे तो लाइक मान लीजिए कि अभी इंजन ऑयल है, ऑयल प्रेशर मान लीजिए कम हो गया और उसमें डिटेक्ट हो रहा, कैसे पता चलेगा? तो ये जो है दोस्तों लोअर EICAS में हमारा लोअर जो डिस्प्ले है उसमें जिस साइड राइट साइड वाले इंजन या फिर लेफ्ट साइड वाले इंजन जिसमें ऑयल प्रेशर कम है उसमें जो है चारों तरफ जो है उसके रेड लाइन बन जाएगी, तो इससे डिटेक्ट हो जाएगा कि हाँ ऑयल लेवल जो है इस इंजन का कम है, तो इससे ईजिली जो है पहचान सकते हैं। सिचुएशनल अवेयरनेस के लिए EICAS system काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। अगर यहाँ पर हम ECAM में बात करें कि उसमें कैसे सिचुएशनल अवेयरनेस होता है, किस प्रकार से जो है कोई भी प्रॉब्लम है, फॉल्ट आता है तो पता चलता है, तो उसमें लेवल तीन में बांटा गया है, लाइक लेवल वन, टू एंड थ्री होता है। तो लेवल थ्री किस प्रकार की वार्निंग है इसमें बताने वाले हैं आपको। लाइक अगर ओवर स्पीड हो गया, स्टाल कंडीशन आ गई, तो इस प्रकार से लेवल थ्री में इन सब चीज़ों को रखा गया है। तो इसमें कैसे जानेंगे, अगर लेवल थ्री की प्रॉब्लम है तो रिपीटेटिव चाइम्स आ जाएगी और इसके साथ साथ जो है वार्निंग जो है ब्राइट रेड लाइट के साथ दिखाई जाएगी लेवल थ्री में। लेवल टू में किस प्रकार से प्रॉब्लम है, लेवल टू में ऐसे सिस्टम फेलियर जिसकी वजह से एयरक्राफ्ट पर कुछ ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े, एयरक्राफ्ट के जो परफॉर्मेंस है उस पर इफेक्ट ना पड़े, इनको लेवल टू में रखा गया है। इसमें क्या है, एक सिंगल चाइम आएगा और स्टेडी एम्बर लाइट आएगी। लेवल वन में क्या होता है, लेवल वन में जो है बिल्कुल माइनर फॉल्ट्स रखे जाते हैं और इसमें जो है एम्बर लाइट आती है, और जब अगर सब कुछ सही है तो ऐसी कंडीशन में जो है एक ग्रीन लाइट आएगी, लाइक ग्रीन लाइट में शो होता है।
चलिए बात करते हैं लोअर EICAS system के बारे में। अपर के बारे में आप बहुत कुछ जाने, तो अब लोअर EICAS के बारे में बताने वाले हैं। पर दोस्तों जो lower engine indicating crew alerting system है, इसको हम मल्टी फंक्शन डिस्प्ले भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि कई सारी चीज़ों को एक साथ बताता है इसी में ही। लाइक मेंटेनेंस पेज भी इसी में रखा गया, इलेक्ट्रॉनिक चेकलिस्ट भी इसी में है और बहुत सारे इन्फॉर्मेशन एमएफडी में है। तो कौन कौन से ही इन्फॉर्मेशन है, लाइक यहाँ पर हो गया इलेक्ट्रॉनिक, जो भी हमारा इलेक्ट्रिकल पावर है वो जीपीयू से आ रहा है या फिर एपीयू से आ रहा है, बैटरी से आ रहा है, अगर हमें देखना होगा कहाँ देख सकते हैं हम, उसको हम लोअर EICAS में देखते हैं। अगर ECAM में बात करें तो वो भी लोअर ECAM में ही देखा जाता है। अपने डोर की कंडीशन क्या है, कौन सा डोर एल वन एल टू या फिर कौन सा डोर है हमारा क्लोज है या फिर ओपन है, तो ऐसी कंडीशन में भी हम इसको लोअर ECAM पर ही या लोअर EICAS पर ही देख सकते हैं। उसके साथ साथ जो हमारे व्हील होती है जिसमें ब्रेक है उन पर जो है फैंस लगे होते हैं उनको ठंडा करने के लिए, वो कितना ज़्यादा ब्रेक हमारा हॉट है या नहीं हॉट है, ये सब कंडीशन भी देख सकते हैं। पर हाइड्रोलिक जो होता है वो भी यहीं पर ही लोअर EICAS में ही है। इसके साथ साथ इन्वायरमेंटल कंडीशन हो गई, बाइट टेस्ट होता है, ये सभी के सभी हमारा लोअर EICAS में ही शो किए जाते हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ EICAS system की एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी ये भी है कि अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है लाइक किसी स्पेसिफिक पार्ट में, तो उसी टाइम ही उस प्रॉब्लम को रिकॉर्ड कर लेता है, चाहे ECAM हो या EICAS, दोनों ही लोअर वाले जो पार्ट है उसमें रिकॉर्ड कर लेता है। और जैसे ही पायलट इवेंट बटन को जैसे प्रेस करेगा उसी टाइम उसको पता चल जाएगा कि किस पार्ट में क्या प्रॉब्लम है। सो फ्रेंड्स आई होप अब आप सभी लोग समझ गए होंगे EICAS एंड ECAM system के बारे में। अगर वीडियो यूजफुल रहा होगा, इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना एंड सपोर्ट करना। Thank you friends for watching video.